जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं ICMR NIMR offline form 2020 के बारे में कि कैसे आपको वेरियस पदों का फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं जिससे कि आप इस फॉर्म को बिना किसी मिस्टेक के भर पाओगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैंने सुबह ही ये वीडियो बनाई थी जिसमें कि मैंने आपको इस भर्ती के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में जानकारी दी थी, जिसमें कि ऑल इंडिया से 10वीं 12वीं ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट क्वालिफिकेशन वाले कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं और इसमें आपको आवेदन करने के लिए कोई एप्लीकेशन फ़ीस देने की भी आवश्यकता नहीं है। तो अगर आपने अभी तक ये वीडियो नहीं देखी तो आप ये वीडियो पहले वॉच कर ले और इसके बाद अगर आपको लगे कि आप इसमें आवेदन करना चाहते हो तो आप आगे इस वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर आप जानते हैं कि कैसे आपको ये फॉर्म फिलअप करना है। तो अभी जो आप वीडियो में देख पा रहे हो ये इसका Official Notification है, जिसमें कि आपको प्रत्येक post wise qualification, vacancy detail और किसके लिए कितनी वैकेंसी निकाली है वो, वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। और इसमें जो आप लोग आवेदन करोगे ये आपको फॉर्म ऑफलाइन वे में फिलअप करना है, बट आपको इसको कहीं पर स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजने की आवश्यकता नहीं है। आपको सिर्फ इस ईमेल आईडी के ऊपर अपने फॉर्म के प्रिंट को या पीडीएफ को भेज देना है। अब यहाँ पर जो आप वीडियो में देख पा रहे हो ये इसका एप्लीकेशन फॉर्म है जो कि आपको प्रिंट कर लेना है, यानी यानी कि पहले आपको इसको डाउनलोड करना है और फिर डाउनलोड करने के बाद आपको इसकी 4-5 प्रिंट आउट निकलवा लेने हैं। मैं जानता हूं कि अभी लॉकडाउन है और दुकान ओपन नहीं होगी, तो मैं आपसे बस यही कह सकता हूं कि आप जैसे भी करके ये प्रिंट आउट निकलवा लीजिए और निकलवाने के बाद जो जानकारी मैं आपको बताने वाला हूँ वो फॉलो कर लीजिए। पर यहाँ पर दोस्तों आपकी जो इंपॉर्टेंट डेट्स है वो भी आप देख लीजिए ताकि इंपॉर्टेंट डेट्स भी डेट्स भी आपको मालूम हो जाए। तो आप लोग इसमें 18 मई 2020 तक आवेदन कर सकते हो। अब यहाँ पर आते हैं फॉर्म फिलअप के प्रोसेस पर। तो ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, यहाँ पर दिया जा रहा है application for the post of, यानी कि किस पोस्ट पर आप आवेदन करना चाहते हो। तो आप इसमें एक बार में सिर्फ एक ही पोस्ट पर आवेदन कर सकते हो। अगर आपको एक से ज़्यादा पोस्ट पर आवेदन करना है तो आपको उसके लिए अलग से एप्लीकेशन फॉर्म भेजना होगा, क्योंकि अगर आप यहाँ पर ऊपर की लाइन रीड करोगे, please tick mark only in one box the post you are applying for, use separate form is if you wish to apply for more than one post, यानी कि अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट पर अप्लाई करने की इच्छा रखते हो तो आपको अलग से एप्लीकेशन फॉर्म भेज के उस पोस्ट के सामने टिक करके अप्लाई करना है। तो इसलिए आपको यहाँ पर जिस भी पोस्ट पर अप्लाई करना है उसी पोस्ट के सामने आपको राइट टिक कर देना है। फिर आता है कैटेगरी, तो जो भी आपकी कास्ट कैटेगरी है वो आपको यहाँ पर चूज कर लेनी है, यानी कि उसी के सामने जो बॉक्स है उसमें आपको राइट टिक कर देना है। फिर आता है name of the applicant in capital words, यानी कि आपको अपना नाम देना है और आपको ये अंग्रेजी के बड़े अक्षरों के अंदर देना होगा। यहाँ पर आपको वो अपना नाम 10वीं की मार्कशीट के अनुसार लिख देना है। आपका जेंडर यानी कि सेक्स क्या है, मेल फीमेल या फिर अदर, आपको उसी बॉक्स में राइट टिक कर देना है। मैरिटल स्टेटस क्या है, मैरिड हो, अनमैरिड हो, डिवोर्स्ड हो या फिर विडो हो, आपको उसी के सामने राइट टिक करना होगा। अब आता है फादर नेम, जहां पर आपको बड़े अक्षरों के अंदर लिखना है या छोटे के, इसमें कोई जानकारी नहीं दी है, यानी कि आप चाहे तो अंग्रेजी के छोटे अक्षर में या फिर बड़े में भी लिख सकते हो। ये नाम भी आपको दसवीं की मार्कशीट के अनुसार भरना होगा। नेम ऑफ the spouse, यानी कि अगर आपने मैरिटल स्टेटस के अंदर अनमैरिड के अलावा कोई और स्टेटस चूज किया है तो आपको यहाँ पर अपने पति पत्नी का नाम देना होगा। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको अपनी फिलअप करनी है और ये भी आपको दसवीं की मार्कशीट के अनुसार भरनी होगी। फिर आता है age as on last date, यानी कि चौदह पाँच दो हज़ार बीस जो आपकी लास्ट डेट है पोस्ट के अकॉर्डिंग जो कि इंडिकेटेड अबो है, यानी कि ऊपर दी है, तो इस तक आपकी उम्र कितने दिन, कितने महीने और कितने साल की होती है ये आपको एज कैलकुलेटर के माध्यम से कैलकुलेट कर लेनी है। यहाँ पर मैं एज कैलकुलेटर ओपन कर लेता हूँ। इसमें यहाँ पर आपको पहले वाली वेबसाइट वेबसाइट ओपन कर लेनी है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी डेट ऑफ बर्थ चूज करनी होगी। तो चलिए यहाँ से मैं date of birth fill up कर देता हूँ। ये हमने यहाँ से इसको फिलअप कर दिया। फिलअप करने के बाद जिस डेट तक आपको निकालनी है अपनी उम्र, ये है आपकी चौदह पाँच दो हज़ार बीस, तो आपको यहाँ से मई रहने देना है और इसमें चौदह आपको सिलेक्ट कर लेना है और फिर कैलकुलेट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप देखोगे आपकी उम्र इसके अनुसार या फिर जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसके अनुसार तेईस साल जीरो मंथ बारह डेज की होती है, तो वही वही यहाँ पर आपको लिख देनी है। फिर आते हैं एड्रेस पर। यहाँ पर आपको अपने प्रेजेंट एड्रेस की जानकारी देनी है। आपको पूरा एड्रेस यहाँ पर आपको लिखना होगा। लिखने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर लिख देना है और जो भी आपकी ईमेल आईडी है वो भी आपको यहाँ पर मेंशन कर देनी है। इसके बाद है परमानेंट एड्रेस। यहाँ पर दोस्तों आपको अपने परमानेंट एड्रेस की जानकारी देनी होगी। अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पर परमानेंट एड्रेस के सामने सेम एज कम्युनिकेशन एड्रेस या फिर प्रेजेंट एड्रेस भी लिख सकते हो, अगर आप दोबारा से जानकारी भरना या फिर लिखना नहीं चाहते। अब आती है नेशनलिटी, तो यहाँ पर आपको नेशनलिटी के सामने I N D I N यानी कि इंडियन लिख देना है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पर दोस्तों दिया जा रहा है enclose attested copies of degree, diploma certificate and marksheet, यानी कि आप जो जानकारी यहाँ पर भरोगे वही आपको इसके साथ अटेस्टेड भी करनी होगी। यहाँ पर पहले आप देख लीजिए टेंथ, तो आपने टेंथ के टेंथ में आपके पास कौन कौन से सब्जेक्ट थे उन सब्जेक्ट के नाम यहाँ पर आपको लिखने हैं। आपने किस बोर्ड किस काउंसिल से की है उस बोर्ड का नाम यहाँ पर आपको लिखना है और month and year of passing यहाँ पर आपको लिख देना है, जैसे कि जुलाई 2020 या फिर मंथ 2019, 2017, 2012, जो भी आपका मंथ है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद आती है ट्वेल्थ, तो यहाँ पर अब आपको ट्वेल्थ की जानकारी देनी है। अगर आप ऐसी पोस्ट पर आवेदन कर रहे हो जिसमें कि हायर क्वालिफिकेशन मांगी है तो आपको दसवीं बारहवीं डिप्लोमा डिग्री की जानकारी सेम तरीके से भरनी होगी। इसमें कोई भी जानकारी चेंजेबल नहीं है, यानी कि कोई ऐसा जानकारी भरना आपको नहीं पड़ेगा जिसमें कि आपको कन्फ्यूज हो, कन्फ्यूजन हो। अब यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे आना है और आप देखोगे करंट एक्टिविटीज़, तो अगर आप कोई करंट एक्टिविटीज़ कर रहे हो तो आपको उसकी जानकारी यहाँ पर लिख देनी है, नहीं तो आपको इसको खाली छोड़ देना है। फोर्टीन पॉइंट आता है enclose copies of work experience certificate, यानी कि आपको जो आपके सर्टिफिकेट की कॉपी है वो भी इनक्लोज करनी होगी और साथ ही इसकी जानकारी देनी होगी अगर आप ऐसी पोस्ट पर आवेदन कर रहे हो जिसमें एक्सपीरियंस मांगा है। तो यहाँ पर आपको किस प्रकार से एक्सपीरियंस की जानकारी भरनी है वो आप देख लीजिए। यहाँ पर आपको कंपनी या फिर इंस्टीट्यूट का नाम देना होगा जहाँ पर आप काम करते हो। प्रेजेंट प्रीवियस पोस्ट यानी कि किस पोस्ट पर आप काम करते हो या फिर करते थे उस पोस्ट का नाम यहाँ पर आपको इस बॉक्स के अंदर लिखना होगा। किस डेट से आपने वो काम ज्वाइन किया था वो डेट आपको फ्रॉम के सेक्शन में लिखनी है और कब तक आपने काम किया था वो डेट आपको टू के सेक्शन में लिखनी है। Scale of pay and gross pay drawn, यानी कि आपको कितना इसको स्केल ऑफ पे दिया जाता था और ग्रोस पे आपका क्या था वो यहाँ पर आपको लिखना होगा। नेचर ऑफ वर्क, आपके काम के प्रकृति यानी कि जो काम की प्रकृति थी उसमें आप क्या करते थे उसकी जानकारी आपको इस वाले सेक्शन में लिख देनी है। अगर आपके पास, अगर आप ऐसी पोस्ट पर आवेदन कर रहे हो जिसमें एक्सपीरियंस जरूरी नहीं है तो आप इन सबको खाली छोड़ सकते हैं, यानी कि स्किप कर सकते हो। फिर आता है 15 point knowledge of computer application if any please attach certificate diploma degree. अगर आपके पास है कंप्यूटर एप्लीकेशन की नॉलेज तो आपको उसकी जानकारी यहाँ पर यस नो में लिखनी है और साथ ही जो उसका सर्टिफिकेट डिप्लोमा या फिर डिग्री है वो आपको अटैच करनी होगी। Details of publication if any, अगर आपके पास है तो आप यहाँ पर डाल दीजिए, नहीं तो खाली छोड़ दीजिए। Name and address of two referees well known with the applicants work, यानी कि आपका जो वर्क है उसके बारे में जो जानते हैं रेफरीज उसके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी देनी होगी। बट अगर आपकी कोई ऐसी रेफरीज नहीं है तो आप इसको खाली भी छोड़ सकते हैं। यहाँ पर आपको अगर जानकारी भरनी है तो आपको नेम डालना है एक दो और ऑक्यूपेशन और पोजीशन यानी कि किस पोस्ट पर वो काम करते हैं उसका नाम यहाँ पर आपको देना होगा। एड्रेस विद टेलीफोन नंबर और ईमेल आईडी यहाँ पर आपको डालनी होगी अगर आपके आप जानते हो उनको या फिर आपको कोई जानता है, अन्यथा आपको ये कॉलम खाली छोड़ देना है। Details of relatives in NIMR ICMR, यानी कि अगर आपका कोई संबंधी NIMR या फिर ICMR के अंदर काम करता है तो आपको उसकी जानकारी देनी होगी, नेम डालना होगा, post and department, telephone number and email ID यहाँ पर देनी होगी। फिर है any other information you wish to add, अगर आप कोई और जानकारी है, कोई भी जानकारी जो आप देना चाहते हो अतिरिक्तली वो आप यहाँ पर लिख करके इनको बता सकते हैं। Check list, please tick in the box given below as proof of enclosure. All certificate must be attached and attached, attached in the following order, यानी कि आपको इनके ऊपर टिक करना है जो जो डॉक्यूमेंट आप इस फॉर्म के साथ अटैच करने वाले हो। जैसे कि certificate in in support of age, जिसमें कि हाई स्कूल सर्टिफिकेट लग जाएगा तो आपको यहाँ पर इसके ऊपर टिक कर देना है अगर आप दसवीं की मार्कशीट दे रहे हो। अगर आप डिग्री डिप्लोमा दे रहे हो तो आपको इसके ऊपर भी टिक करना होगा, नहीं तो आपको इसको खाली छोड़ देना है। अगर आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट दे रहे हो तो यहाँ पर आपको इसके सामने टिक करना होगा। कास्ट सर्टिफिकेट जो कि S C S T O B C के ऊपर लागू होगा, अगर आप इन कैटेगरी से आवेदन कर रहे हो तो आपको इसके सामने टिक कर देना है, नहीं तो खाली छोड़ देना है। Documents related to retrenched government employees departmental including project, अगर आप हो तो यहाँ पर आपको टिक करना है और साथ इसका डॉक्यूमेंट अटैच करना होगा, नहीं तो आपको इसको खाली छोड़ देना है।
फिर यहाँ पर डिक्लेरेशन आता है, यहाँ पर दोस्तों आपको अपना नाम मेंशन कर देना है, पहले इसका नाम लिखना है जहाँ से आप इस फॉर्म को भर रहे हो, डेट यहाँ पर डालनी है किस डेट में आपने इस फॉर्म को भरा है, यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर करना है और साथ ही फुल नेम में यहाँ पर आपको अपना फुल नेम लिख देना है, ऊपर सिग्नेचर नीचे आपको नाम लिखना होगा। अभी आपका फॉर्म कंप्लीट हो चुका है। अब चलिए किस ईमेल आईडी के ऊपर आपको भेजना है वो आप यहाँ से देख लीजिए। आप अगर इस नोटिफिकेशन में आओगे तो आप यहाँ पर देखोगे recruitment dot N I M R dot I C M R at the rate Gmail dot com, इसके ऊपर आपको लास्ट डेट से पहले इस फॉर्म को भेज देना है। यहाँ पर दिया जा रहा है specially there is no need to send any documents with the application form. Basically इसके फॉर्म के साथ आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्स भेजने की आवश्यकता नहीं है, बट अगर इस एप्लीकेशन फॉर्म के अकॉर्डिंग चला जाए तो यहाँ पर आपको कहा जा रहा है कि आपको इस फॉर्म के साथ इनक्लोज करनी है उसके सर्टिफिकेट। बट ये फॉर्म जो है ये आपका पुराना फॉर्म इन्होंने अटैच किया है क्योंकि भर्ती नहीं हुई बट फॉर्म आपका पुराना है, इसलिए यहाँ पर इन्होंने अलग से आपको Official Notification के अंदर बताया है कि there is no need to send any documents with the application form, यानी कि इस फॉर्म के साथ आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्स भेजने की आवश्यकता नहीं है। ये आपसे जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तभी ले लिया जाएगा, इसलिए आपको सिंपली एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है, कोई भी डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करने की आवश्यकता नहीं है, जो कि मैंने यहाँ पर आपको ऑप्शन के अंदर बताया है। आपको सिर्फ ये टिक कर देना है, इसके डॉक्यूमेंट्स आप अटैच मत कीजिएगा, क्योंकि अगर इसके अकॉर्डिंग चला जाए तो यहाँ पर दिया जा रहा है there is no need to any documents with the application form, तो इसके अकॉर्डिंग आपको भेजने की आवश्यकता नहीं है। आप चिंता मत कीजिए क्योंकि ये लाइन यहाँ पर दी जा रही है, तो अगर आपके मन में डाउट है कि कभी फॉर्म रिजेक्ट हो जाए तो ऐसा नहीं होगा, आप सिंपली ये एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करके भेज दीजिए। और जो लोग सिलेक्ट किए जाएंगे उनकी लिस्ट इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर डाली जाएगी। साथ ही एक पोस्ट पर 30 कैंडिडेट बुलाए जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो तीसरे पॉइंट के अंदर in the event of more than 30 eligible candidates available for a post, यानी कि एक पोस्ट के लिए 3 एलिजिबल कैंडिडेट्स अवेलेबल उपलब्ध होंगे। और ये आपका इंटरव्यू डॉक्यूमेंट सॉरी स्काइप या फिर वीडियो कॉल के द्वारा लिया जाएगा। जैसा कि आप सब जानते हो कोरोना वायरस है तो आप कहीं पर जा नहीं सकते, इसलिए आपका स्काइप या वीडियो कॉल पर इंटरव्यू ले लिया जाएगा। तो दोस्तों ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीटली फिलअप हो चुका है और I hope ये जो कंप्लीट जानकारी है फॉर्म प्रोसेस की वो आपको पसंद आई होगी और आपने जो जानकारी मैंने आपको दी है वो समझ पाए होंगे। अगर कहीं पर आपका कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं कोशिश करूँगा कि आपको जल्द से जल्द जवाब दे पाऊँ। और इस वीडियो के लास्ट में आपसे कहना चाहूँगा कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ आपके अपने चैनल GyanDev Host को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दें ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।